तो यहाँ पर मैं एकदम सादा सिंपल कुर्ती की कटिंग करना सिखा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने सिंपल कुर्ती की कटिंग करने के लिए जो सूट होता है उसमें से कुर्ती का कपड़ा अलग कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने फोर फोल्ड करके उसको इस तरह से बिछा लिया है। तो यहाँ पर जो मैं लंबाई लेने वाली हूँ वो मैं फुल लंबाई लेने वाली हूँ, क्योंकि मुझे लंबे ही कुर्ते अच्छे लगते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग लंबाई ले सकते हो। तो उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे कंधी, मतलब जो शोल्डर होता है। शोल्डर ले रही हूँ मैं सेवन इंच का और सेवन इंच पर मैं इस तरह से मार्किंग कर लूँगी। उसके बाद मैं ये आर्म होल्ड का निशान लगाऊँगी, जिसको मैं सेवन इंचज़ पर लगाऊँगी। तो इस तरह से यहाँ पर एक और नाप लगाया। फिर बीच में मैं कमर का नाप लगाऊँगी जो कि चौदह इंच पर। उसके बाद मैं हिप का नाप लगाऊँगी जो कि इक्कीस इंच पर लगेगा। तो इस तरह से हमने तीनों नाप लाइन से लगा लिए हैं। अब इसके बाद हम यहाँ आर्म होल्ड की नाप लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम एक लंबी सीधी लाइन खींच देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम जो सीने का नाप होता है उसके अकॉर्डिंग एक सीधी लाइन खींच देंगे और निशान लगा लेंगे। जैसे कि मेरा यहाँ पर सीना हुआ nine five inch, nine point five inch, तो मार्किंग कर ली है। उसके बाद नाइन इंच पर कमर पे मार्किंग कर ली है। उसके बाद नीचे टेन इंचज़ पर हिप की मार्किंग कर ली है। और इसके बाद हम इसको सीधा कर देंगे इस तरह से। तो इसकी जो नाप हो गई है ऊपर की वो कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर हम ले रहे हैं नीचे दामन का नाप। तो दामन मैंने यहाँ पर रखा है बारह इंच, मतलब कि जो खुल के ये हमारा चौबीस इंच का हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर मैंने मार्जिन के लिए दो दो इंच पर ये निशान लगाया है। इसको भी इस तरह से निशान लगाने के बाद इसको मिला देंगे और मिलाने के बाद इस तरह से इसको कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद आर्म होल्ड का हमने यहाँ पर कॉर्नर से एक इंच की लंबाई लेते हुए गोलाई दे दी है। उसके बाद पीछे का जो होता है वो तो एक इंच पे रहेगा और जो आगे का रहेगा वो आधा इंच पर। तो इस तरह से गोलाई भी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। जहाँ पर मैंने मार्जिन वाला नाप लिया है वहाँ से इसकी कटिंग कर देंगे। तो इस तरह से ये कटिंग भी कंप्लीट हो चुकी है। तो हमारी कुर्ती तो कट चुकी है।
तो अभी इसकी कटिंग पीछे के मुड्ढे के नाप के बराबर हुई है तो इसका पीछे वाला हिस्सा निकाल देंगे, मतलब कि अंदर की साइड में इस तरह से फोल्ड कर देंगे। अब आगे की जो थोड़ा बढ़ा के कट करना था तो उसको भी इस तरह से कट कर लेंगे। इसको कट करने के बाद इसको हटा देंगे, अलग रख लेंगे। अब कट कर लेते हैं स्लीव्स। तो यहाँ पर स्लीव्स का भी सेम नाप है, जैसे कि हमने यहाँ पर स्लीव्स के कपड़े को फैला के रख लिया है और स्लीव्स मुझे रखनी है टेन इंचज़ की।
तो इस तरह से मैंने टेन इंचेस पर निशान लगा लिया है और इसको कट कर लेंगे। तो इस तरह से जो इसका एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको अलग कर देंगे काट के। इसके बाद हम यहाँ पर हमें कितनी चौड़ी रखनी है उस टाइप से हमें यहाँ पर नौ इंच पर निशान लगाया है और एक लंबी सीधी लाइन खींच दी है। तो इसका भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको निकाल के अलग कर देंगे। अब इसको हम रख देंगे, इसकी कटिंग करेंगे बाद में। सबसे पहले हम यहाँ पर kurti में गला बनाएंगे गोल। तो इस तरह से मैंने गोल बुकरम का गला कट कर लिया है और इसको एक कपड़ा लेंगे, उसके ऊपर इस तरह से अटैच कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से हमने इसको कपड़े के ऊपर अटैच कर लिया है। अब इसका जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम इस तरह से कट कर देंगे और कट करने के बाद इसका जो कपड़ा है इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से आप भी सिलाई लगा सकते हैं। बहुत ही इजी और आसान तरीका बता रही हूँ मैं यहाँ पर। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैंने कपड़े में पूरी तरह से बुकरम को अटैच कर लिया है। अब इसका जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको भी कट कर लिया है। अब यहाँ पर मैं इस तरह से बीचों बीच में बिल्कुल एक कट का निशान लगाऊंगी और नीचे के साइड में इस तरह से चौक से निशान लगा देंगे। इसी तरह से kurti का जो आगे का पोर्शन है उसमें भी बीचों बीच में इस तरह से एक छोटा सा कट लगाएंगे और यहाँ पर एक निशान लगाएंगे। तो इस तरह से हमें गले को सूट के कपड़े में अटैच करने में आसानी हो जाती है। तो इस तरह से यहाँ पर इसको सूट के कपड़े के ऊपर गले को रखते हुए एक सिलाई लगाएंगे बिल्कुल बीचों बीच में, जो कि हमारे सैंड गले और kurti के बीच में रहेगी। इससे क्या होता है कि हमें गले को जो का जो बुकरम वाला पोर्शन है ना वो अटैच करने में आसानी हो जाती है और इससे हमारा सूट का गला है ना जो अच्छे से अटैच हो जाता है। तो इस तरह से हमने इसको सूट के कपड़े में बुकरम को अटैच कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख देख सकते हो कि बिना झोल दिए, मतलब बिना कुछ स्लेट प्लेट करे हुए अच्छे से आराम से ये अटैच हो चुका है। अब इसको जो इसका अंदर का एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैंने कट कर दिया है कुछ इस तरह से। अब इसमें हम छोटे छोटे से कट लगा लेंगे कुछ इस तरह से और कट लगाकर इसको अंदर की साइड में जो बुकरम वाला पोर्शन है ना इसका, उसको अंदर की साइड में पलटते हुए एक सिलाई लगा देंगे। कुछ इस तरह से पलटेंगे। सबसे पहले इसको पूरा पलटते हुए अच्छे से क्रीज बना लेंगे हाथ से प्रेस करते हुए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं प्रेस करने के बाद इसके ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। तो अगर चाहें तो आप इसकी सिलाई ही रहने दें, अगर आप चाहते हैं इसके ऊपर से तुरपाई करना तो इसके ऊपर से तुरपाई भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक सिलाई लगा दी है।
तो इस तरह से आप देख सकते हो कि कितनी फिनिशिंग के साथ में हमारा गला बनके रेडी हो चुका है। इसी तरह से हम दोनों पोर्शन में गला बना लेंगे, आगे का भी और पीछे का भी। तो यहाँ पर मैंने आगे का भी बना के तैयार कर लिया है और पीछे का भी बना के तैयार कर लिया है। अब आई है बारी इसकी कंधी जोड़ने का। तो इस तरह से हम दोनों कंधियों को एक साथ रखते हुए एक सिलाई लगा लगा लेंगे। तो सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हम ये जो हमारा फिटिंग का निशान दिख रहा है, इस पे एक सिलाई लगाएंगे। तो इस फिटिंग की सिलाई को हम दोनों साइड लगा लेंगे और अपने अकॉर्डिंग मतलब फिटिंग कर लेंगे। जैसी हम चाहते हैं, एकदम फिट चाहते हैं तो फिट, थोड़ा लूज चाहते हैं तो थोड़ा सा लूज। इस तरह से हम फिटिंग का निशान भी मतलब फिटिंग की सिलाई भी कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम करते हैं नीचे जो हमारा दामन वाला पोर्शन है उसको इस तरह से पलटते हुए सिलाई लगाएंगे और नीचे के जो हमारे चौक वाला पोर्शन है उसको भी हम अच्छे से सिलाई दे देंगे। तो कई बार होता है कि बहुत से लोग सिलाई नहीं करना चाहते हैं, इसमें तुरपाई करना चाहते हैं, तो चाहें तो तुरपाई भी कर सकते हैं। एक सिलाई लगाने के बाद उसके ऊपर से तुरपाई करें, उसके बाद सिलाई को निकाल दें। अब हम इसमें स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं स्लीव्स को कैसे अटैच करते हैं। तो यहाँ पर हमने स्लीव्स में कुछ डिज़ाइंस डाली है। तो इस डिज़ाइन का मैंने एक सेपरेट वीडियो डाला हुआ है, जो जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और आई बटन पर भी दे दूँगी। तो इस तरह से मैंने डिज़ाइन डालने की वजह से ही इसको छोड़ दिया था, बाद में कट करूँगी बोला था। तो अब डिज़ाइन डल चुकी है, अब इसको मैंने यहाँ से कट कर देना है। तो इस तरह से गोलाई में कुछ कटिंग करेंगे। तो अब हम स्लीव्स को इस तरह से रखेंगे और एक निशान लगाएंगे, जो कि हमारी स्लीव्स का आर्म होल टाइप से, मतलब आर्म होल जिसको बोलते हैं, गोलाई में निशान लगाते हैं जिसको, तो वो निशान लगाएंगे और इस तरह से एक सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली है। अब स्लीव्स को कर लेती हूँ सीधा। अब सीधा करके इस तरह से रखूँगी और इसमें जो हमारी kurti है उसको भी इस तरह से पलट के रख लेंगे, मतलब कि उल्टा करके रख लेंगे। तो इस तरह से हम kurti को रखेंगे उल्टा और स्लीव्स को रखूँगी सीधा। अब क्या करेंगे, इस स्लीव्स को हम इस तरह से आर्म होल्ड में अंदर की साइड में डालेंगे और सिलाई से सिलाई मिलाते हुए एक गोलाई में सिलाई लगा देंगे, कुछ इस तरह से।
तो इस तरह से हमारी कुर्ती बनके रेडी हो चुकी है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब।